तो गाइस जब भी आप नया स्मार्टफोन बाय करते हो तब तो उसका camera quality no doubt definitely बहुत ही सही आती है। फिर कुछ समय यूज़ करने के बाद आपको ऐसा लगता है कि अरे यार इसका कैमरा क्वालिटी इतनी भी अच्छी नहीं है जितना कि हमने फ़ोन बाय किया था तब थी। तो गाइस इसके कुछ कैमरा सेटिंग्स आते हैं। You know आज मैं आपको बताने वाला हूँ Realme 12 5G के कुछ camera tips and tricks, you know कुछ कैमरा फीचर्स जिसको यूज़ करने के बाद आप बहुत ही बेहतरीन तरीके से फोटोग्राफी या तो वीडियोग्राफी जो वो कर सकते हो। तो प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप के एंड तक देखे रहे और आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुंचाते रहे। हेलो welcome दोस्तों, मैं हूं किशोर, आप देख रहे हो Radhe Bits. तो आइए चलिए देखते हैं। तो दोस्तों ये हमारे पास Realme 12 5G और गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे आपको अच्छे कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है, जैसे कि 108 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा मिल जाता है। बट होता क्या है कि इतना अच्छा कैमरा क्वालिटी नहीं आती है। तो गाइस फर्स्ट ऑफ ऑल आपको करना क्या है कि जो कैमरा लेंस है वो किसी कॉटन कपड़े से जो आप साफ कर लीजिए, क्योंकि कभी कभार क्या होता है कि हमारे ऐसे फिंगरप्रिंट के निशान रह जाते हैं, उसकी वजह से भी फोटोज़ क्लियर नहीं आते। ये फ्रंट एंड रियर दोनों कैमराज के अंदर आपको काम करना है। फिर गाइस आपको कैमरा ऐप ओपन करना है। जनरली लोग करते क्या है कि ऐसे फ़ोटो क्लिक कर देते हैं। नो डाउट ऐसी फ़ोटोज़ नॉर्मल फ़ोटोज़ अच्छी ही आती है, बट आपको करना क्या है कि यहाँ पे आपको लॉन्ग टैप करे रहना है और यहाँ पे आप ब्राइटनेस एडजस्ट कर सकते हो, जैसे कि कम है तो ज़्यादा करनी, ज़्यादा है तो कम करनी है। फिर गाइस यहाँ पे आपको फ़ोटोज़ क्लिक करना है और यहाँ पे आप देख सकते हो sharpness and details brightness adjust करने के बाद आपको कुछ इस तरीके से क्लियर फ़ोटोज़ मिल जाती है। फिर गाइज यहाँ पे आपको थ्री एक्स ऑप्टिकल जूम का सपोर्ट मिलता है, यानी कि आप थ्री एक्स जूम करके भी फोटोज़ क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपका कैमरा क्वालिटी जो फटने वाली नहीं है। You know इसमें भी आपके पिक्सल्स वगैरह जो क्लियर आने वाला है, तो आप थ्री एक्स जूम करके भी फ़ोटोज़ क्लिक कर सकते हो। और गाइज बात करते हैं सेल्फी कैमरे की, तो सेल्फी कैमरे में भी सेम वैसा ही है, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो एट मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। यहाँ से आप फिल्टर्स वगैरह लगाना चाहते हो तो लगा सकते हो सेल्फी कैमरे में, अदरवाइज़ यहाँ पे आप रियर कैमरे में भी यहाँ से फिल्टर्स वगैरह जो वो लगा सकते हो। फिर गाइज यहाँ पे आपको ब्यूटी का ऑप्शंस मिलता है, यानी कि आप ब्यूटी जितना रखना चाहो रख सकते हो, तो यहाँ से ये वाला भी कर सकते हो। और यहाँ पे आप डायरेक्टली कुछ स्कैन वगैरह करना चाहते हो तो भी गूगल लेंस ओपन हो जाता है। और गाइज यहाँ से आप फ्लैश लाइट ऑन ऑफ कर सकते हो, जैसे कि ऑलवेज ऑन रखना चाहो तो भी रख सकते हो, फ्लैश लाइट ऑन ऑफ यहाँ से कर सकते हो। और फ्रेंड्स पोर्ट्रेट की बात करें तो यहाँ पे पोर्ट्रेट के अंदर आपको बैकग्राउंड कितना ब्लर रखना है वो यहाँ से आप एडजस्ट कर सकते हो, जैसे कि एफ टू पॉइंट एट है, एफ वन पॉइंट ओ, यानी कि यहाँ पे सिक्सटीन, आपको जितना ब्लर रखना है रख सकते हो। मैक्सिमम टू पॉइंट एट अच्छा ब्लर देखने को मिल जाता है। यहाँ पे भी गाइस आप थ्री एक्स ऑप्टिकल जूम करके पोर्ट्रेट में फ़ोटोज़ क्लिक कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने फ़ोटोज़ क्लिक किया, जो बैकग्राउंड है वो डार्क है तो आपको इतना नज़र नहीं आएगा, बट आप आउटडोर जाके किसी का फ़ोटोज़ क्लिक करोगे तो आपको साफ साफ पता चल जाएगा। थ्री एक्स ऑप्टिकल जूम के अंदर भी अच्छे फ़ोटोज़ क्लिक होता है।
और गाइज़ यहाँ से भी आप फिल्टर्स वगैरह लगा सकते हो, पोर्ट्रेट में भी यहाँ पे आपको अलग अलग फिल्टर्स के ऑप्शंस देखने को मिल जाता है। और गाइज़ बात करते हैं वीडियोग्राफी की, तो यहाँ पे जैसे आप वीडियो क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपको जो वीडियो के अंदर मैक्सिमम 1080p 30 FPS तक का ही ऑप्शंस मिलता है। यहाँ पे कोई भी 60 FPS पे आप वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर सकते। ये फ्रंट एंड रियर दोनों कैमरे की मैं बात कर रहा हूँ। रियर कैमरे से भी आप 1080p 30 FPS तक जो वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। यहाँ पे भी गाइज आपको फिल्टर्स वगैरह लगाने वीडियो के अंदर तो भी यहाँ पे लगा सकते हो। और यहाँ पे भी आपको ब्यूटी का ऑप्शंस मिल जाता है, तो आप फेस ब्यूटी वगैरह करना चाहो तो यहाँ से कर सकते हो। यहाँ से आप फ्लैश लाइट ऑन ऑफ कर सकते हो वीडियोग्राफी के अंदर। फिर गाइज यहाँ पे आता है स्ट्रीट, यानी कि यहाँ पे आप देख सकते हो 72 mm जूम होता है यहाँ पे, और मैक्सिमम जो 120 mm तक जूम करके फोटोग्राफी कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो जूम, यहाँ पे आपको ऐसा ऑप्शंस देखने को मिल जाता है। कुछ इस तरीके से आप ऑटो जूम भी कर सकते हो और मैन्युअली भी जूम कर सकते हो। यहाँ पे एआई का ऑप्शंस देखने को मिल जाता है, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो, और मैन्युअली करना है तो भी और ऑटो पे भी रख सकते हो। फिर गाइज यहाँ पे नाइट मोड, यानी कि नाइट में आप फोटोग्राफी करते हो तो यहाँ पे नाइट मोड का ऑप्शंस दिया गया है। यहाँ पे आप मैक्सिमम 2x zoom कर सकते हो और यहाँ पे नाइट के कुछ फिल्टर्स भी अवेलेबल है, कुछ चार फिल्टर्स है, तो नाइट में आप यूज़ करके बहुत ही अच्छी खासी फोटोग्राफी कर सकते हो यहाँ पे ये सारे फिल्टर्स को यूज़ करते हुए। फिर गाइज बात करते हैं यहाँ पे मोर की, तो मोर में जैसे ही गाइज आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे प्रो मिल जाता है, यानी कि आप मैन्युअली ये सारी चीज़ें एडजस्ट करके जेपीजी फ़ोटो क्लिक कर सकते हो। इवन मोर पे आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपको पेनो का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि आपको ये पूरा एरिया कैप्चर करना है, तो यहाँ पे आप ऐसे लॉन्ग फोटोज़ क्लिक कर सकते हो, जैसे कि कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे हमारा फ़ोटोज़ जो क्लिक हो चुका है, ये आप देख सकते हो, पूरा लॉन्ग फोटोज़ ऐसा क्लिक होता है पेनो के अंदर। फिर गाइस जैसे ही आप अगेन मोर पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपको फिल्म का ऑप्शंस देखने को मिल जाता है। खैर इस फ़ोन से कौन ही फिल्म बनेगा, बट किसी को फिल्म यहाँ पे बनाना है तो ये भी ऑप्शंस अवेलेबल है। ऐसे आप फ़ोन के फ़ोन के साथ जो फिल्म बना सकते हो, यहाँ पे आपको सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाता है, ओ एस वगैरह, शटर बटन, एफ एम वगैरह, यहाँ पे ढेर सारे ऑप्शंस अवेलेबल है, तो आप इन सभी का भी यूज़ कर सकते हो अगर फिल्म क्रिएट करनी है तो। फिर यहाँ पे आप स्लो मोशन जो वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो, यहाँ पे फ्लिकर हो रहा है, आउटडोर में शायद नहीं होगा। फिर गाइस यहाँ पे आप जैसे क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपको टाइम लैप्स का भी ऑप्शंस देखने को मिल जाता है। इसके अंदर आप टू एक्स जूम करके टाइम लैप्स वीडियोस वगैरह जो रिकॉर्ड कर सकते हो। फिर गाइस यहाँ पे आपको ड्यूअल व्यू वीडियो का ऑप्शंस देखने को मिल जाता है। जैसे गाइस यहाँ पे आप क्लिक करते हो तो दोनों कैमराज एक साथ जो ऑन हो जाते हैं और रियर कैमरा है वहीं पे आप जूम भी कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो। और यहाँ पे आपको अलग अलग ऑप्शंस मिलते हैं, जैसे कि आपको ऐसा राउंड सर्कल में चाहिए, इसको आप कहीं पे भी सेट कर सकते हो। और यहाँ पे आपको ऐसा चाहिए तो यहाँ पे आप इस वाला भी यूज़ कर सकते हो, इसको भी आप डिस्प्ले पे कहीं पे भी एडजस्ट कर सकते हो। यहाँ पे भी आपको टू एक्स ऑप्टिकल जूम का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। ब्यूटी वगैरह करना है तो यहाँ पे ऑप्शंस अवेलेबल है। और गाइज अगेन मोर पे आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे आप देख सकते हो टेक्स्ट स्कैनर, यानी कि आप डायरेक्टली यहाँ से कोई टेक्स्ट लिखा हुआ है तो स्कैन कर सकते हो। फिर यहाँ पे आता है ग्रुप पोर्ट्रेट, यानी कि ऐसे आपको ग्रुप पोर्ट्रेट में फ़ोटो क्लिक करना है तो यहाँ से ग्रुप पोर्ट्रेट का एक अलग ऑप्शन दिया है गाइज, तो यहाँ से डायरेक्टली आप ग्रुप पोर्ट्रेट भी यूज़ कर सकते हो। इवन मोर पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे आप देख सकते हो टाइटल स्विफ्ट, यहाँ पे आप क्लिक करके कुछ इस तरीके से फ़ोटो क्लिक कर सकते हो। तो यहाँ पे ये जो भाग है वही ब्लर होगा, अदरवाइज जो ऐसे दिखा रहा था वो ऐसे क्लियर आएगा। ऊपर का और नीचे का दोनों जो ब्लर टाइप आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे भी अलग अलग फिल्टर्स अवेलेबल है, तो ये सभी का भी आप यूज़ कर सकते हो। अब गाइस बात करते हैं वाटर मार्क की, यानी कि आपने देखा होगा हमने जितने भी फोटोज़ क्लिक किए यहाँ पे कहीं पे भी वाटर मार्क नहीं शो हो रहा है। तो गाइस आपको करना क्या है कि यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे भी आपको काफ़ी सारी ऑप्शंस मिल जाते हैं, जैसे कि एच डी आर, तो यहाँ पे एच डी आर ऑटो ही है, यहाँ पे आप रख सकते हो। फिर आपको लगता है कि फुल स्क्रीन में फ़ोटोज़ क्लिक करना है तो यहाँ पे आप फुल स्क्रीन भी कर सकते हो, जैसे कि पूरी फुल स्क्रीन में आपका फ़ोटोज़ क्लिक होगा, अदरवाइज सिक्सटीन नाइन या तो फोर थ्री रख सकते हो। फिर गाइस यहाँ पे आता है टाइमर, यानी कि थ्री सेकेंड्स टेन सेकेंड्स आपको जितने टाइम में फ़ोटोज़ ऑटोमेटिकली क्लिक करवाना है वो आप कर सकते हो। और यहाँ पे इंटरवल, यहाँ पे आप जैसे क्लिक करते हो तो यहाँ पे आप देख सकते हो इंटरवल शूटिंग, तो यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको कितने शॉट्स क्लिक करना है, कितने सेकेंड्स में, वो ऑप्शंस देखने को मिल जाता है। और गाइज ये सेम चीज़ यहाँ पे आपको सेल्फी कैमरे में भी मिल जाती है। अगर सेल्फी कैमरा आपको फुल स्क्रीन में करना है तो यहाँ पे आप फुल स्क्रीन में सेल्फी में फ़ोटोज़ ले सकते हो, अदरवाइज़ फोर थ्री रख सकते हो। यहाँ पे भी आप टाइमर वगैरह लगा सकते हो, जैसे कि थ्री सेकेंड्स में ऑटोमेटिकली फ़ोटोज़ क्लिक हो जाए। और ऑटो एच डी आर कर सकते हो। इंटरवल, यहाँ पे भी आपको सेम वही ऑप्शंस मिलता है, जैसे कि इंटरवल शूटिंग। और गाइस बात करते हैं अगेन यहाँ पे सेटिंग्स की, तो जैसे ही यहाँ पे आप सेटिंग्स में जाते हो तो फर्स्ट में ही आपको ऑप्शंस देखने को मिल जाता है वाटर मार्क, यहाँ पे क्लिक करना है, फ्रेम वाटर मार्क यहाँ पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ऐसा पूरा रियलमी का लोगो देखने को मिल जाता है, यानी कि पूरा फ्रेमिंग के अंदर वाटर मार्क आ जाता है। और यहाँ पे आप कलर भी चूज कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पे आपको कलर कौन सा रखना है तो कलर रखना है तो रख सकते हो, अदरवाइज़ यहाँ से डिसेबल भी कर सकते हो। और यहाँ पे आप जनरल, यानी कि जो जनरल वाटरमार्क आता है नॉर्मल, वैसा भी कर सकते हो अगर आपको ऐसा कस्टम वाटरमार्क नहीं चाहिए, यानी कि ऐसा फ्रेम वाला वाटरमार्क नहीं चाहिए तो आप जनरल वाला भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे कुछ इस तरीके से आपको वाटरमार्क देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आप वो चीज़ें सिलेक्ट कर सकते हो, जैसे कि डिवाइस, मॉडल, लोकेशन सिलेक्ट करना है तो डेट एंड टाइम सिलेक्ट करनी है तो कर सकते हो। और यहाँ पे आप देख सकते हो कस्टमाइजेस टेक्स्ट, यानी कि यहाँ पे आपका नाम लिखना है। जस्ट एग्जांपल में मेरी चैनल का नाम लिख देता हूँ Radhe Bits.
फिर यहाँ पे हम सेव कर लेंगे और यहाँ पे आप फॉन्ट साइज भी कर सकते हो, मीडियम लार्ज जितनी रखनी इतनी, बॉटम टैग, यहाँ पे आपको अलग अलग ऐसे ऑप्शंस मिल जाते हैं। कहीं पे भी आप जो वो वाटरमार्क शो करवा सकते हो, आपको कहाँ पे रखना है। तो गाइज़ ये बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल है जो कि मुझे पर्सनली अच्छे लगे वाटरमार्क के अंदर भी। अभी गाइज़ हम फ़ोटोज़ क्लिक करेंगे तो इसके अंदर वाटरमार्क आ जाएगा। और यहाँ पे कुछ ऑप्शंस अवेलेबल है, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो मिरर सेल्फी। अगर आप चाहते हो कि आपके मिरर में आपको फ़ोटोज़ क्लिक करना है, जैसे कि पीछे कुछ टेक्स्ट वगैरह लिखे है, वो सेल्फी कैमरे से फ़ोटो क्लिक करते हैं या तो वीडियो करते हो तो उल्टे दिखाई देते हैं, तो यहाँ पे आप डायरेक्टली इसको इनेबल डिसेबल कर सकते हो, तो आपको जो रियर कैमरे से वीडियो रिकॉर्ड करते हो वैसा देखने को मिल जाएगा। प्रीवियस सेटिंग्स, यानी कि यहाँ पे आप ये सेटिंग्स देख सकते हो, या आप भी अपने फ़ोन के अंदर कुछ इस तरीके से कर सकते हो। अब गाइज जैसे आप बैक आते हो तो यहाँ पे आपको पोर्ट्रेट डिस्टेंस का ऑप्शंस मिल जाता है, तो यहाँ पे आप चाहो तो इसको भी इनेबल कर सकते हो। ऑटो नाइट स्पेस, ये सारी चीज़ें इनेबल रखनी है। हाई फ्रिक्वेंसी वीडियोस, इसको आप चाहो तो इनेबल कर सकते हो। क्विक लॉन्च, ये सब कुछ काम का नहीं है। और आपको लगता है कि हमने सेटिंग्स ऐसे वैसे कर दी है जो कि कैमरा पहले अच्छा था अभी सेटिंग्स के बाद ख़राब हो चुका है, तो अब आप रीसेट डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स भी कर सकते हो, तो कैमरे के सारे सेटिंग्स जो वो रीसेट हो जाएंगे और जैसे आप कंपनी में से नया फ़ोन लाए थे ठीक वैसा हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे मैंने फ़ोटोज़ क्लिक किया तो यहाँ पे हमने जो वाटरमार्क रखा था वो आ चुका है। तो ये भी गाइस कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपका कोई भी सुझाव हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो, क्योंकि मैं रोजाना ऐसे ही वीडियो लेकर आता रहता हूँ। Thanks for watching this video. आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। Thank you so much, bye bye friends.